हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है corrosion control जो चैप्टर है उसमें का tinning. इससे पहले वाले वीडियो में मैंने गैल्वानाइजिंग के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी और वो वीडियो भी शेयर किया था मैंने। तो galvanizing means coating of zinc over iron और स्टील शीट, और आज हम देखेंगे tinning. गैल्वानाइजिंग और tinning ये दोनों हॉट डिपिंग प्रोसेस है जिसमें एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल का कोटिंग करते हैं। तो tinning में हम क्या करते हैं, तो tinning is a process of coating of tin over iron और स्टील शीट। कोई भी आयरन और शीट हो या फिर आयरन और स्टील के आर्टिकल हो, उनके ऊपर करोजन ना हो इसलिए हम टीन का कोटिंग करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं tinning. ओके, तो then what is the process, अभी हम इसकी प्रोसेस देखेंगे। तो जब हम tinning की प्रोसेस करते हैं तो सबसे पहला, पहला जो पॉइंट है उसमें वो आता है pickling. So what is in the pickling? So in pickling process we have to pass the sheet, the sheet which we have to coat with a tin, we have to pass it through the dilute H two S O four solution. इसे हम एसिड पिकलिंग कहते हैं। तो यहाँ पे हमें एक एसिड पिकलिंग बाथ में से उसको पास करना पड़ता है। So whatever the rust और ऑक्साइड फ्लेम और dust particle are present on that sheet get removed. Okay, तो इसके लिए इस शीट को हमें, अ, डाइल्यूट H two S O four के सॉल्यूशन से हमें पास करना पड़ता है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं पिकलिंग। ओके, now एक बार वो शीट अच्छे से क्लीन हो जाए तो उसके बाद में उसे हमें पास करना पड़ता है फिर, अ, zinc chloride, that is a Z N C L two, Z N C L two के फ्लक्स में से हमें उसे पास करना पड़ता है। ये क्यों करना पड़ता है कि जो Z N C L two plus flux है वो जो हमें, अ, जो मोल्टन टीन है उसे मेटल शीट पे या फिर जो भी मेटल का आप कोटिंग कर रहे हो उसके ऊपर एडहर होने में मदद करेगा, उसके ऊपर वह अच्छे से उसका कोटिंग होगा, उसके लिए ये Z N C L two flux जो है ये हेल्प करेगा। एक बार वो Z N C L two flux में से अगर शीट बाहर निकलती है तो फिर वो शीट जाती है मोल्टन टीन में। तो यहाँ पे ये है मोल्टन टीन। ओके, जब हम उसे मेल्टेड टीन में से पास करते हैं तो उस शीट के ऊपर अच्छे से कोटिंग हो जाता है टीन का, क्योंकि हमने उसे Z N C L two के फ्लक्स में से पास किया है। उसका काम वही है कि वो हेल्प करता है उसे उसके ऊपर एडर होने में, उसके ऊपर कोट होने में। ओके, तो मोल्टन टीन में से वो शीट पास हो जाती है। उसके बाद में शीट हमें पास करनी पड़ती है पाम ऑयल। ऊपर वाला ये जो चैम्बर है जिसमें पाम ऑयल है, पाम ऑयल में से हमें शीट को पास करनी पड़ती है with the help of this roller. ये जो रोलर दिख रहे हैं आपको, ये रोलर इस शीट को आगे आगे जाने में मदद करते हैं। ओके, सो पाम ऑयल में से हम इस शीट को क्यों पास करते हैं, क्योंकि जो मोल्टन टीन है वो हॉट रहता है और जब भी वो बाहर आने के बाद ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो उस शीट का ऑक्सीडेशन हो सकता है, तो वो ना हो इसलिए हमें उसे पाम ऑयल में से पास करना पड़ता है। जो the palm oil protect the hot coated tin, coated tin from oxidation, तो उसका ऑक्सीडेशन ना हो इसीलिए हमें वो शीट को पाम ऑयल में से पास करना पड़ता है। ओके, एक बार शीट पाम ऑयल से आगे पास हो गई, उसके बाद में यहाँ पे ये रोलर्स दिख रहे हैं आपको, ये जो रोलर है इस रोलर में से हमें इस शीट को पास करना पड़ता है। रोलर का काम यह है यहाँ पे कि ये जो रोलर है, जो भी एक्सेस ऑफ टीन है, जो भी एक्सेस ऑफ टीन है वो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा और जो शीट है वो एक, एकदम थीन शीट जो है, टीन कोटेड शीट, वो तैयार हो जाएगी। ओके, तो जो फाइनली हमें शीट मिलती है उसे हम कहते हैं tin coated sheet. So this process is called as a tinning. Okay, so what is tinning? So tinning is nothing but a coating of tin over iron और स्टील। ओके, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। सबसे पहले हमें उसका पिकलिंग करना पड़ता है, मतलब वो भी शीट या फिर आर्टिकल है उसे हमें dilute H two S O four से वॉश करना पड़ता है। उसके बाद में हमें उसे Z N C L two flux में से पास करना पड़ता है। हमने ये भी देखा कि Z N C L two क्या करता है, तो टीन को कोट होने में हेल्प करता है। उसके बाद में हमें शीट को पास करना पड़ता है मोल्टन टीन से। जब हम इसे मोल्टन टीन से पास करते हैं तो वो कोटिंग हो जाता है वो शीट के ऊपर टीन का। कोटिंग होने के बाद में उसका ऑक्सीडेशन ना हो इसीलिए हमें उसे पास करना पड़ता है पाम ऑयल से। पाम ऑयल से पास करने के बाद जो शीट है वो रोलर के बीच में से जाती है और जो रोलर क्या काम करते हैं वो एक्सेस ऑफ टीन को निकाल देते हैं और यूनिफॉर्म कोटिंग जो है वो टीन का एक थीन टीन कोटेड शीट तैयार हो जाती है। तो इस तरह से tinning की प्रोसेस रहती है। ओके, तो गैल्वानाइजिंग और tinning ये दोनों की दोनों, अ, प्रोसेस जो है वो corrosion control करने के लिए यूज़ की जाती है। This is a type of process that is a hot dipping. Okay, आगे वाले वीडियो में और हम देखेंगे कि किस तरह से हम कंट्रोल कर सकते हैं करोजन को, cathodic protection, anodic protection, impeedance current method, sacrificial, protection. Okay, तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को, अ, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। ओके, अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Thank you.